Hello students, how are you? I hope you all are fine. आज हम लोग क्लास नाइन की इंग्लिश बुक चैप्टर वन का Question answer करेंगे जो कि है the lost child. ठीक है, प्रीवियस वीडियो में हमने the lost child chapter को समझा था। इस वीडियो में हम उसके Question answer को एक्सप्लेन करेंगे। ठीक है, चलिए तो बिना लेट किए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं।
First question is what are the things the child sees on his way to the fair. वो कौन कौन सी चीज़ें थी जो बच्चे ने मेले जाते टाइम, जब वो बच्चा मेला जा रहा था अपने पेरेंट के साथ, तो रास्ते में उसने कौन कौन सी चीज़ें देखी। ठीक है, ये पहला क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन के साथ में एक और छोटा क्वेश्चन जुड़ा हुआ है, why does he lag behind, वो पीछे क्यों छूट जा रहा था, है ना। हम लोगों ने स्टोरी में देखा है वो बच्चा बार बार पीछे छूट जा रहा था, उसके पेरेंट्स बार बार कॉल कर रहे थे कम चाइल्ड कम, तो वो क्यों छूट रहा था पीछे और रास्ते में वो क्या देख रहा था। ठीक है, चलिए तो आंसर है on his way to the fair the child saw, child ने फेयर जाते टाइम रास्ते में देखा toys, flowering mustard fields, dragon flies, butterflies, insects and worms, doves and a huge crowd of people entering the fair. तो बच्चे ने फ्लावर मस्टर्ड के फील्ड देखे थे, टॉयज़ देखा था बहुत सारा, ड्रैगन फ्लाइज देखा था, तितलियाँ देखी थी बच्चे ने, कीड़े मकोड़े देखे थे, वॉर्म्स देखे थे जो अपने घर से बाहर निकल रहे थे, है ना, सनशाइन लेने के लिए। डव्स देखा था बच्चे ने, फाख्ता फाख्ता चिल्लाते हुए बच्चा जो भागा था। And huge crowd of people entering the fair, और एक भीड़ देखी थी, लोगों की भीड़ लगी हुई थी जो कहाँ जा रही थी, मेले की तरफ जा रही थी। ही लैग्स बिहाइंड बिकॉज, अब हम सेकंड वाले का आंसर कर रहे हैं, he lags behind because he is fascinated by the things that he sees on his way to the fair. वो पीछे इसलिए रह जा रहा था क्योंकि वो uh, आकर्षित हो जा रहा था, फैसिनेटेड मतलब आकर्षित हो जाना, तो वो आकर्षित हो जा रहा था उन चीज़ों की तरफ जो वो रास्ते में देख रहा था। क्लियर है सबको? चलिए नेक्स्ट करते हैं हम लोग। नेक्स्ट है in the fair he wants many things, मेले में वो बहुत सारी चीज़ें चाह रहा था लेना। व्हाट आर दे, वो कौन कौन सी चीज़ें थी जो वो लेना चाह रहा था। ठीक है, पहला ये है। इसी में एक क्वेश्चन और है, why does he move on without waiting for an answer. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वो बहुत सारी चीज़ें चाह रहा था लेकिन वो बिना वेट किए, अपने पेरेंट्स के आंसर का वेट किए बिना ही वो आगे बढ़ जा रहा था। क्यों? जैसे किसी चीज़ के लिए भी वो जिद कर रहा था कि पापा ये चाहिए, मम्मा ये चाहिए, ये I want this, I want this, लेकिन वो फिर रुकता नहीं था, आगे बढ़ जाता था। क्यों? क्योंकि वो खुद ही जान रहा था कि उसके पापा मम्मी जो है उसे, उसके पापा स्पेशली क्या आंसर देंगे। चलिए देखते हैं।
The child wants many things in the fair. He wants to have toys, different sweets, garlands. हाँ, बच्चा जो है वो टॉयज़ चाह रहा था, डिफरेंट टाइप्स के, अ, स्वीट्स चाह रहा था, वो, अ, मिठाइयाँ चाह रहा था, गार्लैंड्स, अ, फूलों का जो माला होता है वो गार्लैंड होता है, वो चाहता था। Balloons of different colours, different colours के बलून्स चाहता था वो। Watching the snake dancing at the tune of the snake charmer, snake charmer का जो, अ, ट्यून पे जो स्नेक नाच रहा था ना, उसको भी वो देखना चाह रहा था। And has a keen desire to enjoy the round about, और एक बहुत बड़ी इच्छा थी उसके अंदर कि वो उस झूले पे बैठे। He moves on without waiting for an answer, वो लेकिन बिना, अ, पेरेंट्स के रिप्लाई का आंसर का वेट किए हुए, वो बिना वेट किए हुए वो आगे बढ़ जा रहा था। क्यों? क्योंकि whenever he stops to see things, जब कभी वो रुकता था किसी चीज़ को देखने के लिए, his parents give him a call, उसके पेरेंट्स उसे कॉल दे देते थे, बुला लेते थे। कम चाइल्ड कम, ये पहला था। एंड साथ ही साथ में he knows that his parents would not approve him of all these things, और साथ में वो यह भी जानता था कि उसके पेरेंट्स जो हैं वो किसी भी चीज़ को लेने में, अ, अप्रूव नहीं करेंगे उसको, यानी हाँ नहीं बोलेंगे, ये, ये भी जानता था। तो ये दोनों बातें थी जिसके कारण बच्चा बिना रुके आगे बढ़ जा रहा था। चलिए नाउ थर्ड क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। When does he realise that, उसे कब रियलाइज हुआ that he has lost his way, वो अपना रास्ता भूल गया है, अपने पेरेंट्स से वो अलग हो चुका है, वो उसे कब रियलाइज हुआ। How have his anxiety and insecurity been described, किस तरीके से बच्चे के एनजाइटी जो चिंताएँ घेरी थी उसे अपने पेरेंट्स को ना देखते हुए और वो इनसिक्योर महसूस कर रहा था, उसको स्टोरी में कैसे डिस्क्राइब किया गया है ये हमें बताना है। चलिए, When the child saw a roundabout in the fair, he got attracted to it. जब बच्चे ने वो झूला, जो बड़ा सा गोल चक्कर वाला जो झूला था, वो बच्चे ने जब देखा ना, तो वो ईज़िली उसके तरफ अट्रैक्ट हो गया, है ना, आकर्षित हो गया कि अब भाई मुझे ये झूला झूलना है। He wants to have a ride on it, वो एक राइड लेना चाहता था उस झूले की। He ask his parents for permission to enjoy it, वो अपने पेरेंट्स से परमिशन लेने, लेना चाहता था इंजॉय करने के लिए। बट लेकिन उसी समय देयर वाज नो रिप्लाई, उसी समय कोई रिप्लाई नहीं मिलता है पेरेंट की तरफ से। When he turn to look at his parents, वो पीछे मुड़ता है अपने पेरेंट्स को देखने के लिए, देयर वाज नो वन, वहाँ कोई नहीं रहता है। तो उस समय उसे रियलाइज़ होता है कि वो गुम हो गया है। ठीक है, अब second question, how have his anxiety and insecurity been describe, कैसे डिस्क्राइब किया गया, चलिए अब इसको देखते हैं।
Then he realize that he has lost his way. His anxiety and insecurity have been described in a very saddening and heartwarming way. बहुत ही दुखद और हार्ट वार्मिंग जो तो मतलब हृदय जो है वो ना एकदम पिघल जाएगा उस तरीके से इस बच्चे का जो एनजाइटी और इनसिक्योरिटी को यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है इस स्टोरी में, है ना। हम लोगों ने स्टोरी पढ़ते टाइम ये महसूस किया था। He starts crying bitterly at once and runs here and there in search of his parent, है ना। वो बच्चा रो रहा था, चीख रहा था और अपने पेरेंट्स को यहाँ वहाँ खोज रहा था, ठीक है ना। जो भी इंसान उसे दिखते थे ना, उस जो भी कपल को वो देखता था उसे ऐसा महसूस होता था दूर से कि उसके मम्मी पापा हैं। वो कुछ भी नहीं चाह रहा था, ना वो स्वीट्स पसंद कर रहा था, ना गार्लैंड पसंद कर रहा था, कुछ भी उसे नहीं चाहिए था। बस उसे क्या चाहिए था, उसके पापा मम्मा, ठीक है ना। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे डिस्क्राइब किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Why does the lost child lose interest in the things that he had wanted earlier? वो बच्चा जो था उसने क्यों इंटरेस्ट खो दिया था उन सब चीज़ों में जो चीज़ वो पहले चाहता था, जिन चीज़ों को वो लेना चाहता था, अब उस, उस बच्चे के अंदर ना उन चीज़ों को लेने के लिए कोई भी इंटरेस्ट नहीं बची थी, अब उसे बिल्कुल वो चीज़ लेना नहीं था, ठीक है। तो क्यों हुआ था ऐसा? The lost child, uh, loses interest in the things he had wanted earlier because he got lost in the fair, क्योंकि वो मेले में गुम हो गया था। He only wanted his parents at that moment. उस समय वो सिर्फ अपने पेरेंट्स को ही चाहता था कि उसके पेरेंट मिल जाएं। He is afraid and feels unsafe. वो डरा हुआ था और चाहता था कि बस उसके पेरेंट्स मिल जाए, वो अनसेफ महसूस कर रहा था, ठीक है बच्चों। What do you think happens in the end? तुम क्या सोचते हो कि एंड में क्या हुआ होगा इस स्टोरी में? Does the child find his parents? क्या बच्चे को उसके पेरेंट्स मिल गए होंगे? क्या बच्चे ने खोज लिया होगा अपने पेरेंट्स को? चलिए यस, क्योंकि हम हैप्पी एंडिंग ही हमेशा खोजते हैं तो हम अपने हिसाब से लिखेंगे, तो इसमें यस ही लिखना ज़्यादा हम मुझे लगता है कि अप्रोप्रिएट होगा। Yes, I think the child would have found his parents in the end. Yes, बच्चा जो है वो खोजने में सक्षम हो गया होगा, अपने पेरेंट्स को खोज लिया होगा। द जेंटलमैन, और जो बच्चे को जिस व्यक्ति ने गोद उठाया था, जो उसे हेल्प कर रहा था ना, the gentleman Must have tried his best to find his parents, क्योंकि बच्चा जिस तरीके से दुखी था, रो रहा था, चिल्ला रहा था, माय फादर माय मदर, है ना, तो वो जेंटलमैन समझ गया होगा कि इस छोटे से बच्चे को कितना ज़्यादा दुख है, और वो जेंटलमैन जो है ना अपना बेस्ट लेवल पे उसने ट्राई किया होगा उसके पेरेंट्स को ढूँढने में, ठीक है ना। On the other hand the parents of the child must have left no stone unturned to find their child. Yes, यहाँ बच्चा दुखी था, खोज रहा था, लेकिन पेरेंट्स की हालत क्या हुई होगी, उनका छोटा बच्चा गुम हो गया है, तो वो भी किसी भी जगह, ऐसा कोई भी जगह नहीं हो, होगा जहाँ पे पेरेंट्स नहीं गए होंगे, नहीं देखे होंगे। तो पेरेंट्स भी खोज रहे हैं मेले में, बच्चा भी खोज रहा है उस व्यक्ति के साथ, उस अननोन स्ट्रेंजर के साथ। तो जब वो दोनों तरफ से खोजबीन चालू है ना, तो एक ना एक पॉइंट ऐसा आएगा जहाँ पे वो लोग मिल जाएँगे। Finally the child would have reunited with his parents. तो फाइनली जो है वो अपने पेरेंट को बच्चा मिल गया होगा, ठीक है। चलिए, तो ये Question answer हम लोगों ने देखा, आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।